दोस्तों, आपके फेवरेट शो Molkki में आगे क्या होने वाला है, क्या देखेंगे आप एपिसोड में, चलिए बात करते हैं। नमस्कार, आप देख रहे हैं bollywood spy. दोस्तों, एपिसोड में हम देखते हैं नानी ध्वनि को बताती हैं कि जो भी बास्केटबॉल के वक्त हुआ वो ठीक नहीं है। वो मुखी चार चार बच्चों का बाप होकर ऐसी हरकतें कर रहा है। नानी आगे कहती हैं, ध्वनि तुम्हें तुम्हारे पास्ट के बारे में कुछ नहीं पता, पर तुम इस मुखी के चक्कर में अपना फ्यूचर क्यों बर्बाद कर रही हो? तुम अपना सुखी जीवन बिताना चाहती हो तो दक्ष से अच्छा पार्टनर तुम्हें कहीं नहीं मिलेगा। ध्वनि कहती है, मुखी जी की नीयत में कोई खोट नहीं है, वो एक अच्छे पिता हैं और अच्छे दोस्त भी हैं। आगे हम देखते हैं दोस्तों, ध्वनि दक्ष का ख्याल रखती है और स्कूल से छुट्टी ले लेती है। फिर हम देखते हैं दोस्तों, ध्वनि और दक्ष मोनोपोली खेल रहे होते हैं और आवाज आती है, बचाओ बचाओ। नानी कहती है, मुझे आवाज सुशीला की लग रही है। आगे हम देखते हैं दोस्तों, सुशीला कहती है, बचा लीजिए मुझे, और वो मुखी की तरफ उंगली उठाती है और कहती है, यही है वो दरिंदा जिसने मेरे साथ जबरदस्ती करने की कोशिश की, मुझे इस आदमी से बचा लीजिए। वहां पर वीरेंद्र नशे की हालत में होता है दोस्तों। मैं हर दिन पाँच बजे अपना काम खत्म करके निकल जाती हूँ, पर आज इसने बच्चों का बहाना बनाकर मुझे रोका और फिर शराब पीकर मेरे साथ जबरदस्ती करने की कोशिश की, फिर मुझे पैसों का लालच दिया। दक्ष कहता है, मुझे इंसान की परख है, मुखी जी कैरेक्टरलेस इंसान नहीं है, मैं जानता हूं उन्हें, उनका नेचर समझता हूं, ही कांट do this. नानी दक्ष पर चिल्लाती हैं और कहती हैं, तुम लोगों की आंखों पर क्या पट्टी लगी हुई है। आगे हम देखते हैं दोस्तों, वीर प्रेयसी को बता देता है कि Purvi जिंदा है पर उसे कुछ याद नहीं है। वहां पर दोस्तों पुलिस पकड़ कर ले जाती है वीरेंद्र को। दरअसल ये सब नानी की चाल होती है दोस्तों, वीरेंद्र को फंसाने के लिए। आगे हम देखते हैं दोस्तों, नानी फिर से ध्वनि का ब्रेन वॉश करती है, पर दक्ष आके रोकता है और कहता है, ध्वनि मैच्योर्ड है, उसे शादी के लिए फोर्स मत करिए। आखिर में ध्वनि कहती है, मुझे रिश्ता मंजूर है, और एपिसोड खत्म हो जाता है दोस्तों। आखिर क्या होगा वीरेंद्र का और Purvi का, कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा दोस्तों। अभी के लिए इतना ही, देखते रहिए bollywood spy.